21 सितंबर आज के दिन Manipur ने भारत का हिस्सा बनने का ऐतिहासिक कदम उठाया था। लेकिन Manipur का भारत से जुड़ने की ये कहानी जितनी रोचक है, उतनी ही कम सुनी गई है। चलिए आज हम आपको Manipur के इस विलय और उसके गौरवशाली इतिहास की कहानी बताते हैं, जो शायद आपने पहले कभी न सुनी हो। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब अंग्रेज भारत से चले गए तो Manipur का शासन महाराजा बोधचंद्र के पास आ गया। लेकिन 21 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को Manipur ने भारत के साथ विलय संधि पर हस्ताक्षर किए। 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास से Manipur भारत का एक अभिन्न अंग बन गया। लेकिन दोस्तों, यह कहानी यहीं खत्म नहीं होती। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू होने के बाद Manipur को भागसी राज्य के रूप में भारतीय संघ में जगह मिली। इसके बाद उन्नीस सौ बासठ में Manipur को एक विधानसभा मिली, लेकिन अभी यह केंद्रशासित प्रदेश ही था। उन्नीस सौ बहत्तर में Manipur को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला और यहाँ साठ निर्वाचित सदस्यों की विधानसभा का गठन हुआ। इस तरह Manipur भारतीय संघ का एक सशक्त राज्य बना। Manipur का लिखित इतिहास तैंतीस ईस्वी से शुरू होता है। पाखंगबा Manipur के पहले शासक थे, जिन्होंने 120 साल तक यहाँ शासन किया। इसके बाद कई वीर राजाओं ने Manipur पर शासन किया। महाराज कियाम्बा, खागेम्बा, गरीब निवाज और भाग्यचंद्र जैसे नाम Manipur के गौरवशाली इतिहास का हिस्सा हैं। इन्होंने Manipur की सीमाओं की रक्षा की और इसे सशक्त राज्य के रूप में स्थापित किया। 19वीं सदी के अंत तक Manipur अंग्रेजों के अधीन आ गया। एक हज़ार आठ सौ इक्यानवे में खोंगजोम युद्ध हुआ, जिसमें Manipur के वीर सेनानी पावना ब्रजबासी ने अंग्रेजों से जमकर लोहा लिया और वीरगति को प्राप्त हुए। इस युद्ध के बाद Manipur ब्रिटिश शासन का हिस्सा बन गया, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में Manipur ने भी स्वतंत्रता की सांस ली। Manipur को समय-समय पर अलग-अलग नामों से पुकारा जाता रहा है। पौराणिक कथाओं और प्राचीन दस्तावेजों से पता चलता है कि Manipur को मैत्रबाक, कंगलैपू, कोंथोकलम जैसे नामों से भी जाना जाता था। असम और बर्मा के लोग इसे मोगली, कथे और मिकली नामों से पुकारते थे। तो दोस्तों, ये थी Manipur के भारत से जुड़ने की एक अद्भुत और प्रेरणादायक कहानी। Manipur ने अपनी ऐतिहासिक धरोहर और वीरता से न सिर्फ अपनी पहचान बनाई, बल्कि भारत के साथ एक अभिन्न संबंध भी स्थापित किया।